नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम 5 दिसंबर 2022 को SSC CGL के पहले शिफ्ट का एग्जाम जो हो चुका है, इसमें पूछे गए जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi या KV GuruJi dot in के ऊपर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया कि रुक्मणी देवी अरुंडेल, इनका संबंध आपके कौन से क्लासिकल डांस से है? तो ध्यान रखिएगा, रुक्मणी देवी अरुंडेल की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपके भरतनाट्यम की फेमस डांसर हैं। और वहीं पर अगर हम लोग भरतनाट्यम की बात करते हैं तो ये हमारे तमिलनाडु राज्य का क्लासिकल डांस है। अब भरतनाट्यम की बात हुई है तो इसके डांसर ज़्यादा पूछे जाते हैं, नाम आपको ज़रूर ध्यान रखना है। जैसे कि मल्लिका साराभाई हो गई, लक्ष्मी विश्वनाथन, रुक्मणी देवी अरुंडेल पूछा ही गया, सोनल मानसिंह हैं, यामिनी कृष्णमूर्ति, प्रतिभा प्रहलाद, मृणालिनी साराभाई, पदम सुब्रमण्यम, बी हेरम्बनाथम, मीनाक्षी श्रीनिवासन, बाला सरस्वती, तो ये सारे आपके भरतनाट्यम डांस से जुड़े हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि फोटोग्राफी में किसका प्रयोग किया जाता है। अब इस प्रश्न का जो ऑप्शन है वो बिल्कुल अलग दिया गया था। देखिए, सामान्य तौर पर हम लोग पढ़ते हैं कि फोटोग्राफी में यूज होता है सिल्वर ब्रोमाइड का, लेकिन ऑप्शन में आज आपको सिल्वर ब्रोमाइड नहीं दिया गया था, उसके स्थान पर सोडियम ट्राइसल्फेट दिया गया था। तो ध्यान आपको क्या रखना है कि फोटोग्राफी में हम लोग सिल्वर ब्रोमाइड का भी यूज करते हैं, इसके अलावा सोडियम ट्राइसल्फेट का भी यूज यहाँ पर किया जाता है। बाकी सिल्वर ब्रोमाइड के बारे में ये भी पूछा जाता है कि ये टूट करके क्या बनाता है, तो जो हमारा ए जी बी आर होता है, जब इसको हम लोग सूर्य की रोशनी में रखते हैं तो ये आपका टूट करके सिल्वर और ब्रोमीन में अलग हो जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया सिंपल सा कि स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर भारत के जो प्रधानमंत्री हैं वह कहाँ पर झंडा फहराते हैं? तो ये फहराते हैं लाल किला के ऊपर। कहाँ से? लाल किला से झंडा फहराते हैं। बाकी अगर हम लोग लाल किले की बात करते हैं तो मुगल सम्राट शाहजहां के द्वारा 12 मई 1638 को इसके निर्माण की शुरुआत की गई थी। ये आपका बन करके तैयार हो गया था 1648 में। इसके वास्तुकार की बात करें तो उस्ताद अहमद लाहौरी इसके वास्तुकार हैं और यूनेस्को हेरिटेज में 2007 में इसे शामिल किया गया था और ये आपको 500 रुपये के नोट पर भी देखने को मिलेगा।
अगला प्रश्न पूछा गया कि किस अधिनियम के द्वारा भारत में कंपनी का शासन समाप्त हो गया और भारत का जो शासन है वो सीधे ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर चला गया था। तो आपको ये ध्यान रखना है कि भारत सरकार अधिनियम जो आपके अट्ठारह सौ अट्ठावन में आता है, इसके अंतर्गत भारत में जो कंपनी का शासन है उसको समाप्त कर दिया गया था और भारत के शासन को सीधे ब्रिटिश पार्लियामेंट या फिर वहाँ की रानी के अधीन कर दिया गया था। आपको ध्यान रखना है कि इसी के जरिए वायसराय का प्रबंध किया गया था और भारत के पहले वायसराय बने थे लॉर्ड कैनिंग। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत के पहले सीडीएस के तौर पर किसे नियुक्त किया गया था। दरअसल ये वर्तमान सीडीएस के बारे में पूछा गया था कि अभी सितंबर में हमारे नए सीडीएस कौन बने हैं। तो पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि भारत के जो हमारे पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं उस पद पर जनरल बिपिन रावत साहब को नियुक्त किया गया था। पिछले साल 8 दिसंबर को उनका एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में निधन हो गया था। उसके बाद से ही यह पद रिक्त चल रहा था और अब फाइनली सितंबर 2022 में जनरल अनिल चौहान जी को हमारे भारत के दूसरे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के तौर पर अपॉइंट किया गया है। अगला प्रश्न पूछा गया कि 2001 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंगानुपात क्या था। ध्यान रखिएगा 2001 के सेंसस के अकॉर्डिंग पूछा गया है। तो 2001 की जनगणना के अनुसार लिंगानुपात था 933। कितना था? 933 था। वहीं पर अगर हम लोग बात करते हैं 2011 के जनगणना की, तो हमारे यहाँ पर जो लिंगानुपात है वो आपका 943 है, यानी कि 10 आपका बढ़ गया था। सबसे ज़्यादा लिंगानुपात जो है वो आपको केरल में मिलेगा। यहाँ पर प्रति 1000 पुरुषों पर एक हज़ार चौरासी महिलाएं हैं। और न्यूनतम की बात करें तो ये हरियाणा में है। यहाँ पर प्रति 1000 पुरुषों पर आपको आठ सौ उन्यासी महिलाएं देखने को मिलेंगी। अगला प्रश्न पूछा गया था, मतलब कुछ मौलिक कर्तव्य से जुड़ा हुआ प्रश्न था। एग्जैक्ट प्रश्न क्या था ये मुझे नहीं मिल पाया है, बस मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ मौलिक कर्तव्य के बारे में कि जो 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था उसी के जरिए मौलिक कर्तव्य को शामिल किया गया था। स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा इसकी रिकमेंडेशन दी गई थी और इसके जरिए आपके संविधान में अनुच्छेद इक्यावन ए और भाग चार ए को शामिल किया गया था। शुरुआत में इनकी संख्या 10 थी, बाद में जो छियासीवां संविधान संशोधन होता है उसके जरिए एक और मौलिक कर्तव्य को इसमें जोड़ दिया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि जो हमारा केंद्रीय विश्वविद्यालय अधिनियम इस साल आया उसने कौन से वर्ष के एक्ट में संशोधन किया है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसने 2009 के एक्ट में संशोधन किया है। अगर हम लोग इस विधेयक की बात करते हैं तो ये जो विधेयक है ये 3 अगस्त 2022 को हमारे शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा लोकसभा में प्रस्तुत किया गया था और इस एक्ट के जरिए यहाँ पर जो भी हमारे भारत के राज्य हैं वहाँ पर केंद्रीय विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा, ऐसा प्रावधान इस एक्ट के माध्यम से किया गया है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि फरवरी 2022 में नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन के सीईओ के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो इसके जो नए सीईओ बने हैं, नाम इनका है अभिषेक सिंह। तो उन्नीस सौ पंचानवे बैच के आईएएस ऑफिसर हैं अभिषेक सिंह और इनको फरवरी 2022 में भारत सरकार के द्वारा नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन के सीईओ के पद पर अपॉइंट किया गया। अगला प्रश्न पूछा गया कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में नरम और गरम दल का विभाजन हुआ था? तो सिंपल सा प्रश्न है, 1907 में कांग्रेस का जो सूरत में अधिवेशन होता है उसी के दौरान जो कांग्रेस है वो दो भागों में आपकी विभाजित हो जाती है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि इस अधिवेशन की जो अध्यक्षता है वो रास बिहारी घोष जी के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? रास बिहारी घोष ने इसकी अध्यक्षता की थी। अच्छा, यहाँ से आप लोगों के लिए एक प्रश्न है, नीचे कमेंट में आप लोग मुझे ये बता दीजिएगा कि ये जो नरम और गरम दल का विभाजन 1907 में हुआ था, ये दोनों दल आपस में एक किस वर्ष हुए थे या किस अधिवेशन के द्वारा ये आपस में एक हुए थे। अगला प्रश्न पूछा गया कि जो हमारा मैक्रो इकोनॉमिक्स है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है। देखिए, अगर हम लोग इकोनॉमिक्स की बात करते हैं तो मुख्य तौर पर इसे दो सेक्टर में बांटा जाता है। एक हमारा मैक्रो इकोनॉमिक्स होता है जिसे हम लोग समष्टि अर्थशास्त्र कहते हैं, और एक होता है माइक्रो इकोनॉमिक्स जिसे हम लोग व्यष्टि अर्थशास्त्र के नाम से जानते हैं। तो माइक्रो का मतलब होता है सूक्ष्म और मैक्रो का मतलब हो जाता है यहाँ पर बड़ा। तो अगर हम लोग इसके सिद्धांत की बात करते हैं तो आर्थिक क्रियाओं का जो संपूर्ण रूप से अध्ययन होता है ये आपके मैक्रो इकोनॉमिक्स का हिस्सा है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि मैक्रो इकोनॉमिक्स के जनक हैं जॉन मेनार्ड कीन्स। अगर आपसे ये पूछा जाए कि इकोनॉमिक्स के जनक कौन है तो एडम स्मिथ होगा, लेकिन अगर आपसे ये पूछा जाए कि मैक्रो इकोनॉमिक्स के जनक कौन है तो जॉन मेनार्ड कीन्स आपके मैक्रो इकोनॉमिक्स के जनक हैं। एक प्रश्न और था कि आर डबल ओ एच कौन से कार्बनिक यौगिक को प्रदर्शित करता है? तो इसे आप लोग ऐसे देख सकते हैं C H three C double O H, जैसे हमारा एसिटिक अम्ल हो गया। तो ये जो आपका कार्बनिक यौगिक है ये रिप्रेजेंट करता है कार्बोक्सिलिक एसिड को। किसे? जो हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड है उसको ये रिप्रेजेंट करता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति महोदय सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है। बहुत बार यह आर्टिकल मैं आपको बता चुका हूं, ये आपका आर्टिकल है 143। कौन सा? आर्टिकल 143। तो इस अनुच्छेद में ये बताया गया है कि अगर कोई भी लोक महत्व का विषय होता है तो उस विषय के ऊपर जो हमारे भारत का राष्ट्रपति है वो आपके सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है। अच्छा, इसकी खास बात क्या है? इसकी खास बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट अगर चाहे तो वह सलाह देगा, अगर वो नहीं चाहे तो सलाह नहीं देगा। उसके बाद में राष्ट्रपति के पास में भी ये पावर है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो सलाह दिया है उसको ये माने या फिर अगर इनका मन करे तो ना माने, लेकिन सलाह लेने की व्यवस्था एक सौ तिरालीस में की गई है। फिर एक प्रश्न था, ये संभवतः आया था या नहीं आया था, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ, कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का फोक डांस है। दरअसल एक लोगों ने बताया आया था, एक लोगों ने बताया नहीं आया है। तो अगर पूछा गया होगा तो यही सारे फोक डांस हैं यूपी के, जैसे कि राई है, कजरी है, रासलीला है, चप्पेली है और आपका हो जाएगा झोरा। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से था कि आवर्त सारणी के ग्रुप सत्रह में कौन से तत्व हैं या फिर नॉन मेटल ऐसे करके कुछ था। तो आपको ध्यान रखना है कि जब हम लोग ग्रुप सेवनटीन की बात करते हैं तो इसमें आपको अधातुएं या फिर हैलोजन समूह के एलिमेंट देखने को मिलेंगे। तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। इसमें हमारा फ्लोरीन है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, एस्टेटिन है और आपका हो जाएगा टेनेसिन। तो ये सारे हमारे हैलोजन समूह के एलिमेंट हैं। तो इस प्रकार से पहले शिफ्ट के जो भी प्रश्न प्राप्त हुए थे वो सारे हमने डिस्कस कर लिए हैं। इसके अलावा भी अगर आपको कुछ प्रश्न पता है तो नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, जिससे जब मैं इसकी आपको पीडीएफ शेयर करूं तो आप उन प्रश्नों को भी यहां से रिवाइज कर सकें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।